आज हम फ्रेंच प्रभाववादी चित्रकार क्लॉड ऑस्कर मोने की बात करेंगे। प्रभाववाद के सिद्धांतों को क्लॉड मोने ने चरम सीमा तक प्रयोगान्वित किया। वे प्रभाववादियों के लीडर कहलाए और ताउम्र उन्होंने प्रभाववाद को निष्ठा से आगे बढ़ाया। पेरिस में जन्मे क्लॉड मोने हार्वे नॉर्मंडी में व्यवसाय से जुड़कर वहाँ पे रहने लगे। ल हार्वे सेकेंडरी स्कूल में उन्होंने एडमिशन लिया। यहाँ मोने की प्रसिद्ध चारकोल कैरिकेचर सृजित करने के कारण वे उस स्थान में प्रसिद्ध भी हुए। इन्होंने दुकान में प्रदर्शनी कक्ष में विक्रय हेतु ये अपने कैरिकेचर लगाए। माने की प्राथमिक कला शिक्षा दावी के शिष्य जॉक फ्रांसिस ऑर्चर्ड के निरीक्षण में हुई। इसी समय मोने का परिचय बौदिन से हुआ, जो कि एक लैंडस्केप आर्टिस्ट थे। बौदिन से मोने ने तेल चित्रण तथा बाह्य दृश्य चित्रण तकनीक का प्रयोग सीखा। 1859 में मोने पेरिस गए, जहां उन्होंने लूव्र संग्रहालय में महान चित्रकारों की कृतियों का अध्ययन किया तथा बाह्य दृश्यों को चित्रित किया। यहाँ मोने का परिचय अन्य समकालीन चित्रकारों से हुआ, जिनमें माने प्रमुख थे। उसके बाद रेनवा, सिसली, बेजले, पिसारो इत्यादि कलाकार थे। 1862 में मोने ने स्विस चित्रकार चार्ल्स ग्लेयर की चित्रशाला में प्रवेश लिया। ये सभी आर्टिस्ट माने को छोड़कर इनसे यहाँ पे मिले। यहाँ चित्रकारों ने नवीन दृष्टिकोण से टूटते रंगांकन व स्पष्ट निर्भीक तूलिका संचालन द्वारा बाह्य प्राकृतिक दृश्यों में प्रकाश के प्रभाव का चित्रण करना प्रारंभ किया। अठारह में मोने ने कैमिले नामक लड़की का व्यक्ति चित्र बनाया। कैमिले वही है जो बाद में उनकी पत्नी भी बनी थी। उस साल की राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी में यह चित्र उनका स्वीकृत हुआ। दूसरे साल उन्होंने अपना प्रसिद्ध चित्र बगीचे में महिलाएँ नामक चित्र बनवाया, जो उनके मित्र बेजिले ने 2500 में खरीदा।
इस समय मोने को कठिन आर्थिक परिस्थिति का सामना करना पड़ रहा था। माने व अन्य उदार मित्रों की सहायता से वे उस परिस्थिति को पार कर सके। उनकी विपन्नावस्था की कल्पना उनके समय माने को लिखे पत्र से पता चलती है। 1870 में जर्मनी के फ्रांस पर आक्रमण पर मोने प्रथम हॉलैंड चले गए, उसके बाद में पिसारो के साथ लंदन में रहने लगे। हॉलैंड में उन्होंने एक एक पंसारी की दुकान में सामान लपेटने के लिए रखे हुए कागजों पर मोने ने जापानी छापा चित्र देखे। छापा चित्रों के अनोखे संयोजन से व अपरिचित रंगांकन से उनको एक नया दृष्टिकोण प्राप्त हुआ। लंदन में टर्नर के प्रकृति चित्रों से वे बहुत प्रभावित थे। भिन्न रंगों व छटाओं द्वारा वातावरण व प्रकाश का प्रभाव किस तरह बनाया जा सकता है, इसका प्रमाण उनको दिलाक्रा व माने के चित्रों से प्राप्त हुआ। टर्नर के चित्र इस पद्धति के बहुत ही स्पष्ट व सफल उदाहरण थे। अब तक विशुद्ध रंगांकन के साथ मोने वस्तु के निजी रंग पर भी ध्यान देकर चित्रण किया करते थे। अब माने, मोने ने निश्चय किया कि संपूर्ण दृश्य पर हुए प्रकाश के प्रभाव को प्रमुख लक्ष्य मानकर वे चित्रण करेंगे। 1874 के पश्चात बनाए गए मोने के चित्र ऐसे दिखाई देते हैं जैसे कि पार्थिव वस्तुओं को व्याप्त करने वाले भिन्न अवस्था प्राप्त वातावरण के प्रतिरूप। कैफ़े गुएरबा नामक एक स्थान पर ये प्रभाववादी चित्रकार कला संबंधी चर्चा करने के लिए मिलते थे। उनके विचार भिन्नता के अनुसार दो वर्ग किए जा सकते हैं, जिसमें पहला वर्ग हम देखते हैं, जिसमें हम माने को ले सकते हैं, रेनवा को ले सकते हैं, देगा को ले सकते हैं, क्योंकि इनकी कला में प्रभाववादी अंकन पद्धति की विशेषताओं के अलावा कंटेम्प्रेरी लाइफ भी देखने को मिलती है। जबकि जो सेकंड कैटेगरी है उसमें हम मोने को ले सकते हैं, पिसारो को ले सकते हैं, सिसली जैसे कलाकारों को ले सकते हैं, क्योंकि ये अभी तक अपने कामों में सिद्धांतों की कट्टरता का पालन करते हुए अपना जो वातावरण का प्रकाशीय चंचल रूप था उसके अतिरिक्त और कुछ भी काम नहीं कर रहे थे।
मोने ने अविश्रांत परिश्रम करके प्रभाववाद को 19वीं शताब्दी की सबसे महत्वपूर्ण क्रांतिकारी कला शैली का स्थान प्राप्त करवा दिया। उनके चित्रों में विशुद्ध रंग संगति हम देख सकते हैं। हम उनके चित्रों में नैसर्गिक प्रकाश का एक एक साथ दर्शकों को मोहित कर लेने का प्रभाव दे सक, देख सकते हैं। रंगों के स्वाभाविक सौंदर्य की रक्षा करके उसके द्वारा नैसर्गिक प्रकाश व अवकाश के परिणाम को चित्रित जो किया और रूढ़िबद्ध छाया प्रकाश के परिणाम को चित्रकला से हटा दिया, ऐसा जो प्रभाव है वो हम उनके चित्र में देख सकते हैं, जहाँ पे कल्पना नहीं है, पौराणिक विषय बिल्कुल नहीं है, सूर्य देवता जैसे चित्र नहीं है, क्योंकि माने सूर्य के देवता, सूर्य देवता के को देखकर ये प्रश्न किया करते थे कि क्या आपने सूर्य देवता को देखा है? अब मोने व उनके प्रभाववादी अनुयायियों ने सूर्य के प्रकाश को सब जगह देखा है और उनके चंचल प्रभाव को अपने चित्रों का विषय भी बनाया है। ये सब चित्रकार चित्रण के लिए बगीचा, रेलवे स्टेशन, नदी का किनारा, उपहार गृह, घुड़दौड़ का मैदान, नाटक गृह आदि स्थानों पर जाते थे और चित्र करते थे। वह जीवन से प्यार करते थे, जहाँ भी देखते सौंदर्य को अनुभव करते और उनको ऐसा ही विषय चित्रण उपयोगी लगता था। मोने ने पेरिस, लंदन, वेनिस जैसे शहरों के दृश्य चित्रों को चित्रित किया। मैदानों, नदी किनारों व उपवनों के दृश्यों उनके विशेष प्रिय विषय में थे। कार्यकक्ष में बैठकर चित्रण करना उनको पसंद नहीं था। वे कहते थे, मेरे पास कोई कार्यकक्ष नहीं है एवं मेरी समझ में नहीं आता कि कमरे में बंद होकर चित्रकार क्यों काम करना चाहता है। उन्होंने पहाड़ों के उतार चढ़ाव, जिरवनी के बगीचे, सेन नदी का शिकारा, अंतिम के ताड़ वृक्षों की छाया, ये सब उन्होंने अपने चित्रों का विषय बनाया। हम देखते हैं कि प्राकृतिक सौंदर्य को उन्होंने बखूबी से चित्रित किया। उन्होंने कैमिल नामक जो महिला को मॉडल बनाकर अपने अनेक चित्र बनाए थे और यहीं से मोने को जो पहचान मिली, मिली उसके पश्चात वे 1870 ईस्वी को फ्रैंको पर्शियन युद्धोपरांत मोने के इंग्लैंड जाने के बाद उसमें और प्रभाव परिवर्तन हमको देखने को मिलता है। पेरिस में मोने ने 1972 सॉरी 1872 में ऐतिहासिक कृति इम्प्रेशन सनराइज नामक चित्र बनाया।
जो कि ल हार्वे का प्राकृतिक दृश्य था। इस चित्र का प्रदर्शन 1874 में आयोजित किया गया। फ्रेंच प्रभाववादियों की प्रदर्शनी में ये जब प्रदर्शित हुआ और जो प्रभाव इसकी प्रथम जो प्रभाव है वो देखने को मिला, इसी के बाद इसका नाम प्रभाववाद पड़ा। इस चित्र में मोने ने, ने अस्पष्ट बड़े निर्भीक तूलिका संचालन द्वारा सूर्योदय के प्रकाश के प्रभाव में दिखाई देने वाली प्रकृति को चित्रण किया। तूलिका संचालन व विशुद्ध रंगों की सहायता से साहसिक प्रयोग करने के कारण इस चित्र में पदार्थों की सघनता टूटती हुई देखने को मिलती है और चित्र में प्रतीकात्मकता चेतनापूर्ण दिखाई देती है। ये सनराइज इम्प्रेशन नामक ये जो चित्र है, ये लुई लेराई नामक कला समीक्षक द्वारा ला शारीवारी मैगजीन के अंदर लिखे लेख में इसको शीर्षक दिया प्रभाववादियों की प्रदर्शनी और इसके बाद ये प्रभाववाद नामक कलाकार मंडल का एक शीर्षक चित्र बन गया, जो कि एक मजाक के रूप में लिया गया।